अगर दोस्तों आप भी somnath jyotirlinga की यात्रा करने वाले हैं और यहाँ पर आप सोमनाथ में एक रात रुकने का प्लान करके जा रहे हैं तो दोस्तों सोमनाथ के अंदर रुकने के लिए बहुत ही अच्छी व्यवस्थाएं देखने को मिल जाती है। यहाँ पर सोमनाथ मंदिर के ट्रस्ट द्वारा भक्त निवास बने हुए हैं, जहाँ पर आपको रुकने के लिए बहुत ही अच्छी व्यवस्था मिलती है, साथ में आपको काफी सारी सुविधाएं भी मिल जाती है। और दोस्तों यहाँ पर आपको एक भक्त निवास में से समुद्र के खूबसूरत से नज़ारे भी अपने ही कमरे में से देखने को मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों सभी भक्त निवासों के बारे में आपको डिटेल वाइज वीडियो में बताते हैं और दोस्तों आपको ये भी बताएंगे कि अगर आप सोमनाथ में सिर्फ नब्बे रुपए में रुकना चाहते हैं तो सोमनाथ में आपको डोरमेट्रीज भी देखने को मिलती है, जहां पर आप सिर्फ नब्बे रुपए में रुक सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको सोमनाथ में रुकने के लिए संपूर्ण जानकारी देते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों कोई डाउट रहता है, कोई सवाल रहता है तो कमेंट करके जरूर पूछिएगा। तो दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि आपको सोमनाथ में कौन-कौन से भक्त निवास देखने को मिलेंगे। दोस्तों सोमनाथ के अंदर आपको somnath trust के तीन भक्त निवास देखने को मिलते हैं, जिसमें से पहला है महेश्वरी अतिथि गृह, दूसरा है लीलावती अतिथि गृह और यहाँ पर तीसरा है सागर दर्शन अतिथि गृह। इसमें से दोस्तों आपको लीलावती और महेश्वरी अतिथि गृह के प्राइजेस जो रहते हैं कमरों के वो सेम देखने को मिलते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो सागर दर्शन अतिथि गृह है इनके प्राइस थोड़े ज्यादा रहते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो भी सारे कमरे बने हुए हैं वो सी व्यू रूम बने हुए हैं, जिससे दोस्तों आप अपने कमरे में ही बैठ के समुद्र के खूबसूरत से नज़ारों को एंजॉय कर सकते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर सागर दर्शन के सबसे ज्यादा प्राइस देखने को मिलते हैं। लेकिन यहाँ पर लीलावती और महेश्वरी अतिथि गृह के सेम प्राइस रहते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको सेम प्राइस वाला पहले बताता हूँ, जैसे कि लीलावती और महेश्वरी अतिथि गृह में जो आपको कमरों के किराए पड़ते हैं। लीलावती अतिथि गृह और महेश्वरी अतिथि गृह में आपको नॉन एसी रूम जो मिलता है डबल बेड का वो साढ़े सात सौ रुपये में मिल जाता है, जहाँ पर आप दो लोग रुक सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पर बुकिंग करवाते वक्त एडवांस में डिपॉजिट देना पड़ता है, जिसमें आपको एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ते हैं। अगर यहाँ पर आपको साढ़े सात सौ में ये रूम मिल रहा है तो आपको एडवांस में एक हजार रुपये देना पड़ेगा। जो आप यहाँ पर रूम अपना खाली करेंगे तब आपको वापस रिटर्न कर दिया जाएगा जो आपके बाकी के पैसे बचते हैं उसे। और यहाँ पर आप डबल बेड एसी रूम लेना चाहते हैं तो यहाँ पर डबल बेड एसी रूम का जो प्राइस है वो साढ़े नौ सौ रुपये रहता है और आपको यहाँ पर एडवांस में तेरह सौ रुपये देने पड़ते हैं। यहाँ पर आपको double bed suite AC room भी मिल जाता है, जिसका प्राइस चौदह सौ रुपये रहता है। एडवांस में आपको यहाँ पर दो हजार रुपये देने पड़ते हैं। अगर दोस्तों आप यहाँ पर दो से ज्यादा लोग आ रहे हैं, जैसे कि चार लोग आ रहे हैं, तो भी आपको यहाँ पर रहने के लिए रूम मिल जाता है। यहाँ पर आपको चार बेड वाला रूम मिल जाता है, जिसका प्राइस रहता है सत्रह सौ रुपये।
आपको यहाँ पर एडवांस में पच्चीस सौ रुपये पे करना पड़ता है। जब आप कमरा खाली करेंगे तो आपके सत्रह सौ रुपये काट के बाकी के बचे हुए पैसे आपको रिटर्न कर दिए जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको सारे रूम जो रहते हैं वो 24 घंटे के लिए मिलते हैं। आपको यहाँ पर जो भी आप पेमेंट करेंगे वो आपका ऑनलाइन हो जाएगा और आपका रूम भी बुक हो जाएगा। और दोस्तों आपको यहाँ पर 24 घंटे के लिए कमरा मिल जाएगा। यहाँ पर आपको बता दें कि आपको कब चेकिंग करना है और कब चेकआउट करना है। तो चेकिंग का जो टाइम है वो यहाँ पर सुबह के 11 बजे का रहता है और चेकआउट का टाइम दूसरे दिन सुबह 10 बजे का रहता है। तो आप यहाँ पर पूरे 24 घंटे के लिए रुक सकते हैं इन कमरों में और यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छी सुविधाएं अंदर ही मिल जाती है। और दोस्तों यहीं पर आपको खाने पीने की भी व्यवस्था मिल जाती है। यहाँ पर ट्रस्ट के खुद के रेस्टोरेंट भी बने हुए हैं, जिसकी वजह से दोस्तों आपको कहीं बाहर जाके खाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और दोस्तों आगे वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि आप somnath में एकदम फ्री में भोजन कैसे कर सकते हैं, कौन सी जगह पे कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे वीडियो में आपसे बात करते हैं। अगर दोस्तों आप यहाँ पर अपना बुकिंग लीलावती भवन में करवाना चाहते हैं तो मैं यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर लीलावती भवन के कॉन्टेक्ट नंबर दे रहा हूँ, साथ में वहाँ का केयर टेकर जो है उनका भी नंबर आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ, जिससे दोस्तों आप डायरेक्टली अपनी जो भी सवाल रहते हैं, परेशानी रहती है, वो उनसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं और उनसे बातचीत कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर अगर आप महेश्वरी अतिथि गृह में रुकना चाहते हैं तो उसका भी मैं कॉन्टेक्ट नंबर यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर मेंशन कर रहा हूँ और इनके केयर टेकर का नंबर भी मैं मेंशन कर रहा हूँ, तो डायरेक्टली आप उनसे भी बात कर सकते हैं। और अपने रूम को लेके किसी प्रकार की कोई भी आपको परेशानी होती है तो केयर टेकर से डायरेक्टली आप बात कर पाएंगे। और दोस्तों आपके साथ में 10 साल से कम उम्र का कोई बच्चा आ रहा है तो यहाँ पर उनके लिए किसी प्रकार का एक्स्ट्रा चार्ज नहीं रहेगा। और दोस्तों उनके लिए अगर वो पालने में सोता है तो उनके लिए यहाँ पर पालना भी मिल जाएगा आपको, और यहाँ पर उनके लिए एक्स्ट्रा बेड की सुविधा भी आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो दोस्तों 10 साल से कम उम्र के बच्चों का यहाँ पर कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं रहता है। अगर 10 साल से ऊपर का कोई व्यक्ति आपके साथ में आ रहा है तो उसका आपको यहाँ पर अलग से एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं somnath trust के आखिरी bhakt niwas के बारे में, जो है सागर दर्शन अतिथि गृह। सागर दर्शन अतिथि गृह काफी ही खूबसूरत से लोकेशन पे बना हुआ है। ये समुद्र के किनारे से बस थोड़ी सी दूरी पे आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको समुद्र के खूबसूरत से नज़ारे अपने कमरे में ही बैठे-बैठे देखने को मिलते हैं। यहाँ पर जो भी रूम बने हुए हैं सारे के सारे रूम सी व्यू रूम है, जिससे दोस्तों आप अपने कमरे में ही बैठ के समुद्र के खूबसूरत से नज़ारे देख सकते हैं, लहरों की आवाज़ें सुन सकते हैं। और दोस्तों यहाँ से सोमनाथ मंदिर भी काफ़ी ही बगल में आपको पड़ता है। यहाँ पर सोमनाथ मंदिर में होने वाली पूजा की आरती की आवाज़ें भी आपको यहाँ पर रूम में ही सुनाई देती है। यहाँ पर आपको जो कमरे मिलते हैं वो थोड़ा लग्जरियस और थोड़ा प्रीमियम मिलते हैं, जिसकी वजह से दोस्तों यहाँ पर रूम के चार्जेस थोड़े ज़्यादा हो जाते हैं। तो अगर दोस्तों आप सागर दर्शन में रुकना चाहते हैं तो चलिए आपको यहाँ के रूम की किरायों के बारे में बताते हैं। यहाँ पर रूम की जो पहली कैटेगरी है वो है एसी डीलक्स रूम।
यहाँ पर आपको दो लोगों के लिए रूम मिल जाता है, जिसका प्राइस आपको बाईस सौ पचास रुपये पड़ता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको एडवांस में तीन हजार रुपये देने पड़ते हैं। जब आप यहाँ पर रूम खाली करेंगे तो आपको बाकी के बचे हुए पैसे रिटर्न कर दिए जाएंगे। पर कमरे की जो दूसरी कैटेगरी है वो है एसी स्वीट रूम, जिसका प्राइस चार हजार रुपये रहता है। आपको यहाँ पर एडवांस में पाँच हजार रुपये डिपॉजिट करने होते हैं। यहाँ पर रूम की जो तीसरी कैटेगरी है वो है प्रीमियम रूम, जिसमें आपको तीन हजार रुपये का चार्ज लगता है। यहाँ पर आपको डबल बेड रूम मिल जाता है, जिसमें आपको तीन हजार रुपये चार्ज लगता है और आपको एडवांस में यहाँ पर चार हजार रुपये डिपॉजिट करने होते हैं। यहाँ पर कमरे की जो चौथी कैटेगरी है वो है सुपर डिलक्स रूम, जिसका किराया रहता है पैंतीस सौ रुपये। आपको यहाँ पर एडवांस में बयालीस सौ रुपये देने होते हैं। आपको यहाँ पर सागर दर्शन अतिथि गृह में भी रेस्टोरेंट देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आपको अच्छा बढ़िया भोजन मिल जाता है। और दोस्तों यहाँ पर लीलावती और maheswari bhakt niwas में भी आपको रेस्टोरेंट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों जहाँ पर आप रुके हुए हैं वहीं पर आपको खाने पीने की भी व्यवस्था मिल जाएगी। साथ में दोस्तों आपको सभी भक्त निवासों में फ्री वाईफाई की सुविधा भी उपलब्ध हो जाती है। साथ में यहाँ पर जनरेटर भी लगे हुए हैं, जिससे दोस्तों आपको यहाँ पर चौबीसों घंटे बिजली भी मिलती रहेगी। तो दोस्तों यहाँ पर ये सारी सुविधाएं मिल जाती है। बहुत ही अच्छे नीट एंड क्लीन रूम आपको देखने को मिलते हैं। और दोस्तों यहाँ पर आपको अगर रुकना है तो इसका बुकिंग आपको ऑनलाइन करवाना होता है, यहाँ पर आपको ऑफलाइन में रूम नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर मैं आपको वेबसाइट मेंशन कर रहा हूँ, इस वेबसाइट के ऊपर जाके आपको अपने रूम का बुकिंग करवाना है। यहाँ पर दोस्तों वेबसाइट है W W somnath dot O R G dot com. ये somnath trust की ऑफिशियल वेबसाइट है। इसके अलावा कोई भी वेबसाइट नहीं है जहां से आप अपने रूम का बुकिंग करें, क्योंकि दोस्तों बाकी सारी वेबसाइट के ऊपर आपके साथ स्कैम हो सकता है, फ्रॉड हो सकता है और आपके पैसे भी डूब सकते हैं। तो मैं इस वेबसाइट का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां पे जाके चेक जरूर कर लीजिएगा और इसी वेबसाइट के जरिए अपने रूम का बुकिंग करवाइएगा। और दोस्तों यहाँ पर अगर आप ऑनलाइन कोई पूजा बुक करवाना चाहते हैं तो भी इस वेबसाइट के जरिए आप करवा सकते हैं। तो दोस्तों ये somnath trust का ऑफिशियल वेबसाइट है, इसके अलावा कोई भी वेबसाइट somnath trust का नहीं है, तो इस चीज़ का भी आपको जरूर ध्यान रखना है। दोस्तों अब बात करते हैं somnath में नब्बे रुपए में डोरमेट्री में कैसे रुके। दोस्तों somnath trust द्वारा यहाँ पर डोरमेट्री बने हुए हैं, जहाँ पर बड़े हॉल बने हुए हैं जिसमें आप आराम से रुक सकते हैं। यहाँ पर आपको दो प्रकार के डोरमेट्रीज देखने को मिलते हैं, पहला है नॉन एसी और दूसरा है एसी। नॉन एसी में आपको नब्बे रुपये का चार्ज लगता है और एसी में आपको लगता है दो सौ रुपये का चार्ज। अगर आप यहाँ पर नॉन एसी में रुकना चाहते हैं तो नब्बे रुपये की जगह आपको डेढ़ सौ रुपये एडवांस में पे करने होते हैं। जब आप यहाँ पर अपना बेड खाली करते हैं तो बाकी के बचे हुए पैसे आपको रिटर्न कर दिए जाते हैं।
और अगर आप यहाँ पर एसी डोरमेट्री में रुकते हैं तो आपको दो सौ रुपये की जगह चार सौ रुपये पे करने होते हैं। जब आप अपना बेड खाली करेंगे तो बाकी के बचे हुए पैसे आपको रिटर्न कर दिए जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर डोरमेट्री का किसी प्रकार का ऑनलाइन बुकिंग नहीं होता है, आपको यहाँ पर सोमनाथ आने के बाद ऑफलाइन बुकिंग करवाना रहता है। यहाँ पर काउंटर बने हुए हैं जहाँ पर जाके आप अपने डोरमेट्री बेड का बुकिंग करवा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत ही अच्छी डोरमेट्री की सुविधा भी दी गई है, जिसमें काफ़ी कम प्राइस में आपको रहने की व्यवस्था मिल जाती है। और दोस्तों अगर आप सोमनाथ पहली बार आ रहे हैं और सोमनाथ के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं तो दोस्तों मैंने सोमनाथ की यात्रा से जुड़ा हुआ पूरा वीडियो हमारे चैनल के ऊपर अपलोड किया है। सोमनाथ में अगर आप आते हैं तो दोस्तों आसपास में जो भी प्रमुख जगह आई हुई है उनको घूमने में आपको 500 से 600 रुपये का किराया लगता है और उससे ज़्यादा भी लग सकता है। लेकिन दोस्तों मैंने उस वीडियो में आपको सिर्फ तीस रुपये में somnath jyotirlinga के दर्शन के साथ साथ आसपास की जो भी प्रमुख जगह आई हुई है सभी जगहों को कैसे आप तीस रुपये में घूम सकते हैं उसके बारे में भी बताया है। तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं, हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, यहाँ पर आई बटन के ऊपर भी आपको शो हो रहा होगा, तो आप उस टूर प्लान वीडियो को भी देख सकते हैं अपनी यात्रा से पहले। और दोस्तों अगर आप यहाँ पर somnath jyotirlinga के दर्शन करने के बाद द्वारकाधीश जी के दर्शन करने के लिए जाने वाले हैं, नागेश्वर ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने के लिए जाने वाले हैं, तो दोस्तों मैंने यहाँ पर कंबाइंड वीडियो बनाया है जिसमें मैंने सोमनाथ, द्वारका और नागेश्वर ज्योतिर्लिंग की यात्रा के बारे में संपूर्ण जानकारी दी है, जिससे दोस्तों आप अपनी यात्रा में काफ़ी बजट में संपूर्ण जगहों को घूम पाएंगे। सोमनाथ, द्वारका और नागेश्वर एक साथ आप कवर कर पाएंगे और काफ़ी कम खर्च लगता है। और उसमें भी मैंने धर्मशालाओं के बारे में, होटल्स के बारे में भी बताया है दोस्तों, उसका भी लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में हमने आपको दिया है, तो आप उसको जाके भी वॉच कर सकते हैं अपनी यात्रा से पहले। और दोस्तों द्वारका के होटल धर्मशालाओं का वीडियो भी हमने हमारे चैनल के ऊपर अपलोड किए हैं, तो आप उसे भी चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं सोमनाथ में फ्री में भोजन कैसे करें। दोस्तों सोमनाथ में आपको फ्री में भोजन मिल जाता है। somnath trust द्वारा यहाँ पर भोजनालय चलाया जाता है। यह भोजनालय सोमनाथ मंदिर के एकदम पास में बना हुआ है। यहाँ पर आप सोमनाथ के पुराने सोमनाथ मंदिर पहुंच जाइए, जिसे रानी अहल्याबाई द्वारा स्थापित सोमनाथ मंदिर भी कहते हैं। इस मंदिर के मेन गेट के एग्जैक्ट सामने ही आपको भोजनालय का गेट देखने को मिलता है, जहां पर आपको दो टाइम का खाना मिल जाता है, दोपहर और रात का। यहाँ पर टाइमिंग की बात करें भोजनालय की तो आपको यहाँ पर सुबह ग्यारह बजे से लेके दोपहर के तीन बजे तक भोजन मिलेगा और आपको रात को शाम के सात बजे से लेके ग्यारह बजे तक भोजन मिलेगा। तो यहाँ पर इन दोनों टाइम पे आप भोजन करने के लिए जा सकते हैं। खाना काफ़ी ही ज़्यादा अच्छा रहता है, टेस्टी रहता है। तो दोस्तों यहाँ पर सोमनाथ में आप फ्री में भोजन इस जगह पे कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करते हैं आपकी यात्रा मंगलमय रहे, आपको रहने के लिए अच्छी व्यवस्था मिल जाए। और दोस्तों हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जय सोमनाथ अवश्य लिखिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भोलेनाथ।